नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. Grahon ka Khel कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। घर की Positivity को Enhance करें और अपने बुरे सपनों का नाश करें और जो आपका ड्रीम है उसे ड्रीम कैचर से पूरा करें। यही मेरा आज का विषय है और इसमें आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आजकल दुनिया के अन्य हिस्सों में समान रूप से भी ड्रीम कैचर, ये नाम शायद आपने पहली बार सुना होगा, काफी फेमस और ट्रेंड में है। ड्रीम कैचर एक लकड़ी का घेरा होता है जिस पर एक जाल या जाला बुना जाता है, जिससे पंख, मोती, कीमती पत्थर आदि से सुसज्जित किया जाता है। घर में इन दिनों ड्रीम कैचर का प्रयोग करना बेहद आम होता जा रहा है। अमूमन लोग इसे अपने बेडरूम में लगाते हैं ताकि उन्हें बुरे सपने न आए। ड्रीम कैचर देखने में बेहद ही खूबसूरत होते हैं, इसीलिए इसे बेडरूम में अधिक से अधिक इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत खूबसूरत होते हैं, यह पॉजिटिव एनर्जी से भरपूर होते हैं। सोते समय अगर आपको डर लगता है या बुरे सपने आपको पसीना पसीना कर देते हैं तो ऐसे में ड्रीम कैचर लगाना काफी अच्छा होता है। साथ ही ये एनर्जी को बैलेंस रखने में और आपकी जिंदगी को बैलेंस करने में हेल्प करता है। तो चलिए आज ड्रीम कैचर लगाते समय आपको किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए इसे जानते हैं। ड्रीम कैचर को यूँ तो बेडरूम में लगाया जाता है, लेकिन जब आप इसे अपने कमरे में लगा रहे हैं तो आपको दिशा का ख्याल भी होना चाहिए। ड्रीम कैचर को दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाना सबसे अच्छा माना जाता है। इतना ही नहीं, जब आप इसे लगा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप इसे दीवार पर ही लगाएँ। इसे कभी भी इधर उधर हैंग नहीं करना चाहिए। बस इस बात का खास ख्याल रखें कि इसके नीचे से किसी को नहीं गुजरना चाहिए। इससे आपको दिक्कतों का वरना सामना करना पड़ सकता है, जैसे बुरे सपने और ज्यादा एक्टिव हो जाएँगे। और बाथरूम और रसोई घर के पास इसे बिल्कुल न, न लगाएँ। इससे घर में मतभेद और मनभेद पैदा होते हैं। अगली बात, मल्टी कलर के हो ड्रीम कैचर। यूँ तो मार्केट में कई तरह के ड्रीम कैचर मिलते हैं, इनमें आपको कई कलर मिल जाएँगे, लेकिन अगर आप अपने घर के लिए ड्रीम कैचर खरीद रहे हैं तो कोशिश करें कि वह मल्टी कलर, अलग-अलग रंग के उसमें इस्तेमाल हो। घर के लिए मल्टी कलर ड्रीम कैचर काफी शुभ भी माना जाता है। अब कहां लगाना चाहिए ड्रीम कैचर, ये जान लेते हैं। आप घर की बैल्कनी, आँगन या खिड़की पर, खिड़की के पास भी इसे लगा सकते हैं। इससे घर की नेगेटिविटी खत्म होगी और खुशहाली छा जाएगी। दूसरा है बेडरूम। बेडरूम में आप इसे विंडो के पास में लगा सकते हैं, दक्षिण पश्चिम की दीवार पर लगा सकते हैं और जहाँ पर आप सोते हैं उसके पास भी लगा सकते हैं। और खिड़की है तो सबसे बड़े ये बहुत सारी प्रॉब्लम को आपके सॉल्व कर देगा। तीसरा है लिविंग रूम। लिविंग रूम में इसे लगाने से परिवार की मिसअंडरस्टैंडिंग को अंडरस्टैंडिंग में कन्वर्ट करने में हेल्प मिलती है और एकता बनती है। चौथा वर्क प्लेस।
अगर काम नहीं हो पा रहा है तो वर्क प्लेस पर आप अपनी सीट के पास या सामने ड्रीम कैचर लगा सकते हैं। इससे आप अपने काम पर ज़्यादा फोकस करेंगे और मेहनत जो आप कर रहे हैं और जो सपने हैं वो पूरे हो जाएंगे। कार में भी आप इसे लगा सकते हैं। आप अपनी कार में dream catcher rear view mirror में लगा सकते हैं ताकि ड्राइव करते समय आप अच्छे विचारों को जगह दे सकें और जहां पर जा रहे हैं वहां सुरक्षित पहुंच सकें और हंसी खुशी के साथ पहुंच सकें। तो आज से कोशिश करिए कि आप ड्रीम कैचर को लाएं और इसका प्रयोग करें। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।